जैसरी करश्ण मित्रो, मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 13 दिसंबर 2022 मंगलवार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टी वा भगवान हनुवान जी की करपा से आज 12 में से 7 राशी वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा इन 7 राशियों में आज है मित्वन, करक, सिम्व, तुला, ब्रश्चिक, कुम्भ और मीन राशी वाले लोग वही अन्यराशियों के लिए आज का दिन सामान ने रहेगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्टरो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास महुँचे आप नित्यका राशी फल नही नही ज्यानवरधक जानकारिया हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज पहुशमास कुरुष्ण पक्ष की पंचमी तिथी है मंगलवार का दिन है आज दिन की सुरुवात आशलेशा नक्षत्र से होगी और करकर आशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुरियो दई प्रातह काल 7 बच के 4 मिनिट पर होगा और सुरियास्त साम के 5 बच के 25 मिनिट पर होगा और आज राहुकाल 2 बच के 50 मिनिट से आरंबो करके सायंकाल 4 बच के 7 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कार्य शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें और आज दिशा सूल रहेगा उत्तर दिशा में तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वा नया कार्य आरंब नहीं करें उत्तरदिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावशक हो तो अपने इस्ट देवता की सरद्धा पुर्वक पूजा आरादना करके या इस्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक सदिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरवसरेष्ट महूर्थ अभी जीत महूर्थ आरंब होगा प्राता काल 11 बच के 54 मिनिट से आरंब हो करके दोपार 12 बच के 35 मिनिट तक सरवसरेष्ट वशुब महूर्थ रहेगा इस महूर्थ में आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारे आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तो की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस महूर्थ में आप कर सकते हैं तो अब जानी अपनी जन्मराशी के अनुसार आज आपके भागे के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाई करना चाहिए जिससे की दिन आपका शूब रहे और कारी छेतर में भी आपको सफलता मिलें तो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों को आज शूबु परिणामिस प्रकार से मिल सकते हैं व्यापार व्यवसाय करने वालों को सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे विद्यार्थी वरग को आज मन पसंद जगह पर एडमिशन की विवस्ता हो सकती है मित्रों के साथ घुमने फिरने का योग बन सकता है घर की जरूरतों के लिए कुछ खरीदारी आपको करना पड़ेगी विदेश या दूर से संबंदित कारियों में आपको सफलता के योग है ससुराल पक्षे से संबंदों में सुधार रहेगा लाइप में आपके कुछ तनाव अवश्य रहेगा परिवार के किसी सदस्य के स्वास्तों को लेकर आप चिंती ज़्यादा रहेंगे रोजगार के छेतर में जो लोग प्रयत्न कर रहे हैं उन्हें नए अवसरों की प्राप्ती होगी तो आज आर्थिक वक्ष आपका सामान्य रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है शुब रंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रयोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विगन संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं प्रातह का लिश्नान करने के पस्चात भगवान हनवान जी की यथा शक्ती पूजन करें और भगवान हनवान जी को मिठाई का भोगर पित करें श्रीफल चड़ा करके ओम स्री राम दूताइनमा इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करें तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शूब हो बस सफलता दायक आज रहेगा अगले राशी है वरशब वरशब राशी वालों को आज शूब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कारे छेतर में महिला मित्र के सहयोग से नए प्रोजक्ट पर काम शुरू कर पाएंगे आपके आत्मबल में वरद्दी होगी ख्याती में विस्तार होगा भाई बंदों की सलाह से व्यापार व्यवसाय में उन्नती प्राप्त करेंगे जीवन साती का पुर्ण सहयोग मिलेगा और आपके द्वारा शुरू की के कारियों से आपको लाब होगा परिवार के किसी सदस्य से सुब समाचार सुनने को मिल सकता है इस्थाई संपत्ती का विस्तार होगा दिखावे से आपको बचना चाहिए पिता के स्वास्त का विशेश ध्यान रखें किसी भी तरह के संक्रमन से दूरी बना करके रखें अपने स्वास्त का विशेश ध्यान रखें तो आज भाग्यशाली अंक छे है आपका शुब रंग केशरिया रंग है केसरिया रंग का प्रियोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विगन संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से प्रातह का लिष्णान करने के पस्चाद भगवान हनुमान जी के मंदिर में के सरियाध भजा का दान करें रितुफल अरपित करें और ओम हम हनुमतिये नमा इस महा मंत्र का यथा शक्ती जाप करें तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ वह सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं अगर आप केरियर में बदलाव की योजना बना रहे हैं तो अभी परिस्तितियां उत्तम नह से विचार विमर्ष अवश्य कर लें किसी परिचित के सहयोग से अटका हुआ पैसा प्राप्त होने के योग हैं लाइप में आपके मान सम्मान में वरद्धी होगी छोटे बच्चों के साथ अच्छा समय व्यतित कर पाएंगे परिवारिक संपत्ति संबंदित विवात खत सफेद रंग का प्रियोग कारिशेतर में आज अधिक सदिगाप करेंगे तो आपको विशीष लाप की प्राप्ति होगी तो सभी प्रकार के विगन संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशीष उपाईस प्रकार से हिन प्राताहका लिष्णान करने के पस्चाद अगले राशी है करक करक राशी वालों को आज शुब परिणामिस प्रकार से मिल सकते ही आज के दिन किसी नए प्रोजेक्ट पर काम शुरू करना चाहेंगे तो आप सफल भी रहेंगे अधिकारी वर्ग का सहयोग वा समर्थन आपको मिलेगा पुराने मित्र से आर्थिक समाचार मिलेंगे करी चेतर में जीवन सांती के सलह काफी मददगार सावित होगी विवाह योग्य जातकों को शुब समाचार प्राप्त होंगे मंगल कारी की रूप रेखा बनेगी तो आज आर्थिक वक्षा आपका मजबूत रहेगा आज आपका भग गिशाली अंक दो ह शुब रंग आपका गुलावी रंग है गुलावी रंग का प्रियोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पश्चाद भगवान हनुमान जी को सिंदूर का चोला अर्पित करें मिठाई पंच मेवा का भूग लगावें बेट करके हनुमान चालिशा का सरद्धा पूरवग पाठ करें तो यसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुबव वस सफलता दायक आज रहेगा अगली रासी है सिंवा सिंवा रासी वालों को आज शुबव परिणाम इस प्रकार से मिल सकते ही आज अधूरे पड़े कारियों को पूरा कर पाएंगे जिसके लिए भागदोड आपकी बढ़ सकती है मित्रों के साथ घूमने फिनने का अवसर मिल सकता है विद्यारती वर्ग को अधिकत एकागरता से काम करने के आवश्यक्ता रहेगी परिवारिक खर्चों पर नियंतर्ण रखें और छोटे भाई की उन्नती से मन आपका संतुष्ट रहेगा जीवन साती के साथ संबंद मधूर रहेंगे दामपत्त जीवन सुखत रहेगा वियापारी वर्ग को नगत धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है किसी भी तरह के लेन देन से आज आपको बचना चाहिए विसे लाइब में सुख की अनुभूती आपको होगी तो आज आर्थिक पक्ष आपका सामाने रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक एक है शुबरंग आपका आस्मानी रंग है आस्मानी रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सधिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्नस संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से प्राताहकालेशनान करने के पश्चात हनवान जी की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें लाल पुष्प की माला चड़ावें रितूफल और मिठाई का भोग अर्पित करके स्रीफल चड़ावें और उम अंजनी सुताई नमा इस महा मंतर का 108 बार जाप करें ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब हुव सफलता दायक आज रहेगा अगले राशी है कन्या कन्या राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं लाइप में जो है परिवार में मिल जुल करके काम करेंगे तो आप काफी सफल भी रहेंगे रोजगार के छेतर में अर्चनों से छुटकारा मिलेगा भाई बहन के विवाह की चिंता यदि होगी तो खत्म होगी माता पिता का आशिरवाद बना रहेगा जिससे मन आपका प्रसंद रहेगा नए मित्र बनेंगे जिससे आर्थिक इस्तिती मजबूत भी होगी निवेस के लिए सही समय है अनावाश्यक खर्चों से सावधान रहे राजनीती से जुड़े लोगों को नए अवसरों की प्राप्ती होगी सामाजी कारी करने का अवसर मिलेगा जिससे मान प्रतिष्ठा में वरद्धी होगी तो आज आर्थिक पक्षा आपका बहतर है आज आपका भगगेशाली अंक दश है शुब रंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रियोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विगन संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राताहकाल इस्नान करने के पस्कात भगबान हनवान जी को सिंदूर का चोला अरपित करें हनवान जी के मंदिर में केसरिया ध़जा का दान करें पंचे मेवा का भूग लगा करके पान का बीडा चड़ावी और बेट करके ओम हम हनुमती नम इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करें इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शूब वह सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी है तुला तुला राशी वालों को आज शूब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं धर्म कर्म के कारियों में मन आपका लगेगा तिर्थ यात्रा आदी का कारिकरम आप बना सकते हैं धर्म के स्थलों की यात्रा आपके लिए काफी अच्छी रहेगी मित्रों वा सगे संबंदियों के लिए कुछ धन की विवस्ता आपको करना पड़ सकती है विद्यार्थी वर्ग यदि किसी परतियोगी परिक्षा की तयारी कर रहे हैं तो अधिक मेहनत की आवशकता है आपको सफलता आवश मिलेगी घर परिवार के वरिष्ट सदस्यों से टकराव मोल लेना ठीक नहीं है कारोबार में विसे आपके वरद्धी होगी और आपके विचार सकारात्मक माहुल बनाएंगे सामाजी ख्याती में विस्तार होगा जिससे आर्थिक लाप की उम्मिद आप कर सकते हैं तो आज आपका भाग्यशाली अंकचार है शुब रंग आपका हरा रंग है हरे रंग का प्रयोकारी खेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विगन संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पस्चात भगबान हनुमान जी की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पुजन करें लाल पुष्प की माला अर्पित करें लाल रितुफल और पंचे मिवा का भूग लगावें और बेट करके ओम महावीराई नमहा इस महामंतर का यथा शक्ती जाप करें एसा करने से पूरा दिन आपके लिए शूब वह सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी है ब्रश्चिक ब्रश्चिक राशी बालों को आज शूब परिनाम इस प्रकार से मिल सकते हैं अपने बिजनेस या जाप प्रोस्पेक्ट को सुधारने के लिए कारेकरम में परिवर्तन करना आवशक रहेगा आर्थिक फिल्ड में अभी ज्यादा प्रेसर नहीं है हल्की फुल की देंदारियां चुका देने के बावजूद सुरक्षित कोश में कमी नहीं आएगी परिवार जनों की जरुरतों का ध्यान आवश्य रखे आपकी लाइप में नई उर्जा का संचरन होगा व्यापार व्यवसाय में उन्नती के साथ साथ पद प्रतिष्ठा में व्रद्धी होगी विद्यारती वर्ग को सिक्षोकों का सहयोग वा आसिरबाद मिलेगा और लंबित पड़े आपके अधूरे कारे पूरे होंगे इस्तितियां आपके लिए अनुकूल रहेगी तो आर्थिक पक्षबी आपका मजबूत रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है शुब रंग आपका बादामी रंग है बादामी रंग का प्रियोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो सभी प्रकार के विगना संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पस्चाद गंदपुषपा अक्षद के द्वारा हनवान जी का पूजन करें पीपल के ग्यारह पत्तों के उपर स्रीराम जी का नाम लिख करके माला बना करके अर्पित करें मिठाई और चना चिरों जी का भोग अर्पित करें और बेट करके ओम स्री राम भक्ता इनमा इस महा मंत्र का यथा शक्ती जाप करें ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब हो वह सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी है धनू धनू राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं परिवार में किसी खास सदस्य के खराब स्वास्त के कारण परिवारिक वातावरन कुछ अवसाद पूर्ण हो सकता है धार में कारिय करने में मन लगेगा संतान से कोई शुब समाचार सुनने को मिलेंगे लाइब के लिए समय अवश्य निकालें परिवारिक संपति से आपको लाभ होगा विद्ध्यारती वर्गु को सिक्षा के छेत्र में नए अवसरों की प्राप्ति होगी जिससे उच्च सिक्षा का मार्ग प्रसस्त होगा आर्थिक लाप की इस्तिती उत्तम बनी हुई है निवेश के लिए उत्तम समय है से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से प्रातह काल इसनान करने के पस्चात हनुमान जी की परतीमा को पंचामरस से इसनान करवाकर इसके सुद्ध जल अर्पित करें लाल वस्तर लाल पुश्प की माला चड़ावें रितूफल और पंचे मेवा इस महा मंतर का यता शक्ती जाप करें ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब हो वस्फलता दायक आज रहेगा अगले राशी है मकर मकर राशी वालों को आज शुब परिणाम इस परकार से मिल सकते हैं आज रचनात्म कारी करने का अवसर आपको मिलेगा सारीरिक सिथ आपकी बातों से प्रभावित होंगे उनका मार्गदर्शन भी मिलेगा आलस्य को त्याक कर कारी छेतर में नई उर्जा का संचरन होगा जिससे भविश्य में आप उन्नती प्राप्त करेंगे तो आज आर्थिक पक्ष आपका बेहतर है आज आपका भाग्यशाली अंक दो ह शुब रंग आपका गुलाबी रंग है गुलाबी रंग का प्रियोग कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पस्चात हनुमान जी महराज का गंद पुश्प अक्षट के द्वारा पूजन करें मिठाई का भोगर पित करके ओम अंजनी सुता इनमा इस महामंतर का यथा शक्ती जाप करें एसा करने से पूरा दिन आपके लिए शूब वब सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी है कुम्भ कुम्भ राशी वालों को आज शूब परिनाम इस प्रकार से मिल सकते ही आज कारी छेतर में बातावरण में सुधार होगा किसी सहकर्मी या अधिकारी वर्गी के द्वारा आपको काफी समर्थन मिलेगा सत्रों से आपको निजाद मिलेगी पिता के साथ संबंदों में सुधार आएगा आपकी लाइप में नया उसाह उमंग का अनुभव कराएगा संतान की 29 से मन संतुष्ट रहेगा व्यापार के विस्तार की योजना आप बना सकते हैं राजनीती से संबंदित लोगों को आर्थिक लाप के योग हैं विद्यार्थी वर्गों को सिक्षा के छेतर में कुछ परेसानियों का सामना करना पड़ेगा लेकिन सिक्षकों आधी की मदद से आपको काफी सफलता मिलेगी तो आज आर्थिक पक्षा आपका बहतर है आज आपका भागिशाली अंकचार है शुबरंग आपका नारंगी रंग है नारंगी रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चाद पंचामरत में केसर मिला करके हनमान जी की प्रतिमा को इश्नान करावे सुद्ध जल अर्पित करके सिंदूर का चोला चड़ावे मिठाई और इतुफल का भोग अर्पित करके ओम मारू ताइनमा इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करे तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब वह सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी ही मीन मीन राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते ही आज का दिन आपके लिए मध्यम फल दाई होगा आज आप कुछ मायूसी के मोड में हो सकते ही विपरीत हालतों से मन परेशान हो सकता है इसलिए मन की एकागरता अवश्य बनाय रखे सकारात्मक विचारधारा रखे युवा वर्ग को दामपती जीवन अथवा प्रेम संबंदों को लेकर सिकायत रहेगी कुछ जरूरी खर्च आपके सामने हो सकते ही बुजर्गों का सहयोग कुछ हद तक माहल को ठीक करने में सहायक होगा पिता के स्वास्त का विशेज ध्यान रखे वेसे आर्थिक इस्थिति आपकी मध्यम रहेगी किसी भी तरह का निवेश हनी कारक हो सकता है आज के दिन आपको विशेश करके सतर करह करके काम करने की अवशकता रहेगी तो आज आर्थिक पक्ष आपका सामान्य है आज आपका भाग्यशाली अंकसाथ है शुब रंग आपका हरा रंग है हरे रंग का प्रियुकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो सभी प्रकार के विगन संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं प्राता हकाल इसनान करने के पश्चाद भगवान हनुमान जी को पंचामरत से इसनान करवा करके सुद्ध जल अर्पित करें सिन्दूर का चुला चड़ावें लाल पुष्प की माला चड़ा में चना चिरोंजी का भोग अर्पित करके बेट करके हनुमान चालिसा का पाट करें अथवा हम हनुमतियनमा इस महा मंतर का यथा शक्ति जाप करें तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शूब हो बस सफलता दायक आज रहेगा तो मित्रो आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देने के राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस्तरी करश्न मित्रों फिर मिलेंगे